आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में देखिए हमसे क्या बोला है कि electrons with de Broglie wavelength lambda, ठीक है, इलेक्ट्रॉन जिनका de de-Broglie wavelength lambda है वो फॉल करते हैं टारगेट में इन X-ray tube, ठीक। तो हमसे बोला कि cut off wavelength of the emitted X-ray ये कितनी होगी, ठीक है। तो चलिए देखते हैं हम कैसे करेंगे इसको। समझिए, हमें देखिए, हमें पता है इधर कि मोमेंटम जो होता है, मोमेंटम का इक्वेशन क्या होता है, P is equals to H by lambda, ठीक है, ये होता है। और हम अब काइनेटिक एनर्जी हम समझे जो है इलेक्ट्रॉन्स की जो एमिट होंगे उनकी एनर्जी क्या होगी, वो होती है P square by two M, ठीक है। देखिए ये कैसे आया हम बताते हैं। इधर काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, हाफ एम वी स्क्वायर, ठीक है। और पोटे सॉरी ये मोमेंटम क्या होता है, एम वी। तो हम देखिए काइनेटिक एनर्जी को जो है एम से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, देखिए half M square by M लिख सकते हैं हम एम को, और वी स्क्वायर, तो ये क्या हो जाएगा, देखिए M M square V square, इसको हम पी स्क्वायर लिख सकते हैं, तो ये हो जाएगा P square by two M. तो kinetic energy equals to P square by two M, ये ये ऐसे डिराइव हो गया, इसको आप याद रखिएगा, ठीक है। तो ये हुआ। और काइनेटिक एनर्जी क्या होती है हमारी, P square by two M. तो देखिए और, और एक फार्मूला हमें काइनेटिक एनर्जी का पता है, वो होता है H C by lambda naught, ठीक है। ये ये जो है एनर्जी वाला फार्मूला है H C by lambda naught, ठीक। तो हम बोलेंगे कि if entire kinetic energy of electron is converted into photon, देखिए जब ये de-Broglie wavelength वाले इलेक्ट्रॉन X-ray tube में फॉल करते हैं तो पूरी जो काइनेटिक एनर्जी होगी उस इलेक्ट्रॉन की वो फोटोन के इसमें कन्वर्ट हो जाएगी और वही जो है एमिट होंगे एक्सरे में, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, ये दो देखिए इधर पी के पी के जगह पे एच बाय lambda डाल के इसको इक्वेशन वन मान लेंगे, इसको इक्वेशन टू मान लेंगे, इसको इक्वेशन थ्री मान लेंगे। फिर देखिए मैं क्या लिखूंगा, लिखेंगे कोई substituting substituting two in one, ठीक है। सब टू को हम वन में सब्सटीट्यूट करेंगे तो क्या हो जाएगा, kinetic energy equals to P के जगह पे एच बाय lambda लिखेंगे, तो ये होगा H square by two M lambda square, ठीक है। ये हो गया। और इक्वेशन थ्री से इक्वेट कर देंगे इसको, and equating with three. Equate क्यों किया हमने, देखिए दोनों के एल एच एस सेम है तो आर एच एस भी सेम होंगे। तो देखिए क्या हो जाएगा इधर, इधर ये ऐसे हो जाएगा H square by two M lambda square equals to H C by lambda naught. और जो lambda नॉट है यही हमारी रिक्वायर्ड वैल्यू है, तो lambda नॉट की वैल्यू निकालेंगे इधर से, तो lambda नॉट ये देखिए एच स्क्वायर से एच गया, तो lambda नॉट क्या बचा, two M C Lambda square by H ये बचा। और ये जो है अपना फाइनल आंसर होगा। ये होगी रिक्वायर्ड वेवलेंथ उस इलेक्ट्रॉन्स की, फोटॉन्स की जो भी इमिट हो रहा है, ठीक है। तो wavelength emitted of the emitted X-ray, X-ray की सॉरी एक्सरे की जो फोटोन वाली एमिटेड होगी, तो अपने को दिख रहा है ये सीधा ऑप्शन ए में है, तो ऑप्शन ए जो है अपना सही आंसर है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।